दोस्तों, आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग और इम्पोर्टेंट है, क्योंकि आप हमेशा न्यूज़ में सुनते होंगे कि 10 दिन में 10 स्टोरी की बिल्डिंग की Construction हो गई या 19 दिन में एक बड़ा स्काई स्क्रैपर 30 मंजिल की बिल्डिंग की Construction हो गई। तो वो पॉसिबल कैसे होता है, वही आज इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ। क्या प्रोसेस रहता है कि इतनी जल्दी बिल्डिंग की Construction हो जाती हैं। मोस्टली ये चाइना से वीडियोस आती हैं जिनमें दिखाया जाता है कि 10 दिन में दस मंजिलें स्काई स्क्रैपर तैयार हो गया। तो वो प्रोसेस क्या रहता है, प्री फैब्रिकेटेड रहता है, लेकिन वो दस दिन में वहाँ पे तैयार हुआ जहाँ उसकी Construction होती है, लेकिन वो वर्क जो रह रहा होता है वो काफ़ी टाइम से चल रहा होता है। पहले से ही जो पैनल्स होते हैं वो तैयार किए जाते हैं। तो मैं आपको प्रोसेस दिखाता हूँ पूरा कि कैसे किया जाता है। देखो, इसमें होता क्या, जिस साइड पे वो वर्क रहना होता है सबसे पहले वहाँ पेडिस्टल्स दिए जाते हैं, कॉलम दिए जाते हैं छोटे छोटे, फिर उसके ऊपर एमएस का स्ट्रक्चर स्टार्ट किया जाता है, मतलब जो स्टील रहता है, एंगल्स, चैनल्स, ये सब प्री फैब्रिकेटेड ये रहे, ठीक है। ये आई सेक्शंस लगा दी जाती हैं, उसके ऊपर बीम लगा दिए जाते हैं। तो इससे क्या होता है, वर्क काफ़ी ज़्यादा जल्दी होता है। और बाकी अगर दूसरे प्रोसेस से बताएं तो पहले ही क्या किया जाता है, वॉल को प्री कास्ट कर लिया जाता है, कॉलम को प्री कास्ट कर लिया जाता है, हर चीज़ को पहले ही प्री कास्ट कर लिया जाता है और साइड पे लाके उनको सिर्फ असेंबल किया जाता है। तो जो 10 दिन वो Construction का बताते हैं कि 10 दिन में ये बिल्डिंग खड़ी हुई, उधर सिर्फ असेंबलिंग हुई होती है किसी भी चीज़ की, लेकिन वो चीज़ जो बन रही होती है वो क्या पता एक साल या दो साल से पहले ही दूसरी साइड पे कंस्ट्रक्ट की जा रही होती है। कॉलम हो गया, बीम हो गया, वॉल्स हो गए, रूफ हो गया, बस वहाँ लाके उनको उसी हिसाब से डिज़ाइन किया जाता है कि उनको एक साथ जोड़ के पूरा घर बना दिया जाए। वैसे जैसे किसी कार की Construction होती है, कार के पार्ट्स पहले बन जाते हैं और कार जब असेंबल होती है तो एक साथ एक दिन में मतलब कई कारें असेंबल हो जाती हैं। तो वही प्रोसेस होता है कि उनके जो पार्ट्स होते हैं वो पहले बना दिए जाते हैं, उसके बाद सिर्फ उनको असेंबल साइड पे लाके किया जाता है। तो I hope आपको आइडिया लग गया होगा कैसे किया जाता है। बस आप अभी कंप्लीट वीडियो देखो कि ये प्रोसेस कैसे हो रहा है। ये पार्ट्स पहले के कटिंग बेंडिंग हुए हैं, बस उनको साइड पे लाके असेंबल किया जा रहा है।